ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा लेकिन उस अधिनियम के तहद डुंगरपुर जिल्ले की जो आज तक इस्तती बनी हुई है उस इस्तती से मैं आपको अवगत करना चाह रहा हूं उस पूरे जिल्ले में एक काणो वनखंड है टोटल पूरे जिल्ले में एक काणो वनखंड है और अब तक जो सरकारी आकड़ा आया है तो 2-3,000 लोगों ने विक्तिकत वनपत्र देने के लिए दावा पेस किया है और पूरे जिल्ले में कई ऐसे राजस्व गाव हैं जो एक ही पंचाइट के हैं लेकिन उनको पंचाइट मुख्याले तक जाने के लिए 5-6 किलोमेटर गुम के जाना पड़ता है कारण ये है कि बीच में वनवी बाग है क्योंकि अभी तक की जो साल पर की जो इस्तती रही है अधिकारी लोग जिम्मेदारी नहीं ले रहे हैं और नहीं उनको डर है डर इसले नहीं है और जिम्मेदार इसले नहीं ले रहे हैं क्योंकि हर 2-3 महिने में एक टास्पर हो रहा है अब तक चार कलेक्टर टास्पर हुए और HDMI की बात करें तो एक HDMI मनलब एक HDMI कारालिय से वहां से दो से तीन तीन चार चार HDMI अब तक परिवर्तन हो गए तो कोई भी यह सुनिच नहीं हो पा रहा है किसकी जिम्मेदारी कौन लेगा अब तक जो कोईशन लगाए उसमें जवाव आया कि 2800 बावे प्राप्त हुए निरस्त एक भी नहीं किया गया है और पट्टा भी एक भी नहीं दिया गया है तो प्रसासन है पूर्वर जो कोईशन लगाए था मंद्री जी ने जवाव दिया था एक बरोटी गाव का और ये मालमता घाव का जवाव था तो उसमें बताया गया थे कि जो लोग थे 1867 बिगा जो जमीन थी उनका भी अब तक कोई निस्तारण नहीं हुआ उसमें आपके आपके दारा ही कहा गया था कि उनको जल्द से जल्द उनका निस्तारण किया जाएगा उनको वन पत्र दिया जाएगा लेकिन नहीं दिया गया है अब तक उनको आज भी वही इस्तति बनी हुई है और पूरे हिलाके में डुंगरपुर जिल्ले में 3-4 सामुदाइग दावे प्राप्त हुए है और ऐसी इस्तति है पूरे जिल्ले में कि कम से कम से 30 से 40 सामुदाइग दावे जो है अब तक पंचा दस्तार खांड तक असन को वहां ऐसे डारेक्शन दे और उनका वन पत्र दिये जाए दन्यवाद दिक्षिए ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्र और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा